Dear students, welcome in our channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं class eleventh subject chemistry unit number eight redox reaction के बारे में। यहाँ पर हम सीखने वाले हैं टाइप्स ऑफ Redox रिएक्शन। इससे पहले वाले वीडियो में हमने ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्या होती है, रिडक्शन रिएक्शन क्या होती है और Redox रिएक्शन क्या होती है, ये सब चीज़ें वहाँ पर हमने सीखी थी। यहाँ पर हम क्या सीखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम सीखने वाले हैं टाइप्स ऑफ Redox रिएक्शन, यानी कि जो Redox रिएक्शन है वो कितने टाइप की होती है। तो अगर हम Redox रिएक्शन के टाइप्स यहाँ पर देखें तो Redox reaction mainly three types की होती है। कौन-कौन से टाइप्स हैं यहाँ पर, तो फर्स्ट है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, सेकंड है डिसोसिएशन रिएक्शन और थर्ड होते हैं यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, थर्ड कौन से यहाँ पर, तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन टू टाइप की होती है, एक होती है मेटल डिस्प्लेसमेंट और दूसरी है यहाँ पर नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब इनको हम डिटेल में समझते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या है ये। जैसे फर्स्ट दे रखा कॉम्बिनेशन रिएक्शन, अगर हेडिंग देखें हम तो हेडिंग से ही क्लियर हो रहा है यहाँ पर कि यहाँ पर क्या होगा, कॉम्बिनेशन होगा, यानी कि टू रिएक्टेंट्स यहाँ पर आपस में कंबाइन होंगे और एक नया प्रोडक्ट यहाँ पर बन के आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ए एक रिएक्टेंट है और दूसरा रिएक्टेंट यहाँ पर बी है, ये दोनों आपस में कंबाइन होते हैं और एक सी वाला यहाँ पर प्रोडक्ट बना लेते हैं। क्या बनाते हैं, सी वाला यहाँ पर एक प्रोडक्ट बन जाता है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ये तो एक कॉमन एग्जाम्पल है जनरल, इस टाइप का कोई प्रोडक्ट नहीं बनता है, है ना। यहाँ पर देखते हैं हम जैसे कि कार्बन जब ऑक्सीजन से जुड़ता है यानी कि ओ टू गैस से जुड़ता है तब बनाता है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो ये जो रिएक्शन है वो कैसे रिएक्शन है, यहाँ पर कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। क्या हो रहा है इसमें, कार्बन ऑक्सीजन गैस से रिएक्शन कर रहा है और बना रहा है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस। जब भी हम रिएक्शन लिखते हैं तो यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं ये क्या होते हैं, यहाँ पर रिएक्टेंट होते हैं, और जो राइट हैंड साइड पर लिखते हैं यहाँ पर हम वो क्या होंगे, यहाँ पर प्रोडक्ट होंगे। ठीक है, तो ये जो सी ओ टू है ये क्या है, यहाँ पर प्रोडक्ट है, यहाँ कार्बन और ऑक्सीजन क्या है, तो ये रिएक्टेंट है। रिएक्टेंट है यानी कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और यहाँ पर ये प्रोडक्ट के फॉर्म में एक नया कंपाउंड बनाते हैं। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या सीखा हमने कि कोई भी दो एटम, मॉलिक्यूल्स या आयंस आपस में कंबाइंड होते हैं और एक नया प्रोडक्ट यहाँ पर बन के रेडी होता है। इस टाइप के रिएक्शन को हम कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। नेक्स्ट देखते हैं हम डिसोसिएशन रिएक्शन। नाम से ही क्लियर है, यहाँ पर क्या होगा, कुछ ना कुछ टूटेगा यहाँ पर, यानी कि डिसोसिएशन होगा।
डिसोसिएशन रिएक्शन में क्या होता है, एक जो बड़ा मॉलिक्यूल होता है वो दो या दो से अधिक छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में या एटम्स में टूट जाता है। क्या होता है डिसोसिएशन रिएक्शन में, एक जो बड़ा मॉलिक्यूल है वो दो या दो से अधिक छोटे-छोटे एटम या मॉलिक्यूल या कंपाउंड्स में टूट जाता है और इस टाइप की जो रिएक्शन होती है उसे हम बोलते हैं डिसोसिएशन रिएक्शन। जैसे यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल ले तो हमारे पास एक एच टू का मॉलिक्यूल है, ये hydrogen gas and oxygen gas में टूट रहा है। ठीक है, क्या हो रहा है यहाँ पर, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में यहाँ पर एच टू ओ टूट रहा है। नेक्स्ट देखते हैं अब यहाँ पर हम डिस, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है। नेक्स्ट तो डिस्प्लेसमेंट टाइप की रिएक्शन है। डिस्प्लेस करना यानी कि किसी एटम मॉलिक्यूल या फिर आयन की हमें यहाँ पर प्लेस को चेंज करना है। जैसे एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं, यहाँ पर हमारे पास एक जो रिएक्टेंट है वो एक्स है, दूसरा जो है वो वाई और जेड एक रिएक्टेंट है हमारे पास। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, यहाँ पर जो एक्स है वो यहाँ आ जाता है, यानी कि जो एक्स है ये वाई की प्लेस को ले लेता है। ठीक है, सॉरी इसमें क्या हो रहा है, जेड की प्लेस चेंज कर रहा है। जो एक्स है वो क्या कर रहा है, यहाँ पर जेड की प्लेस ले लेता है, यानी कि जेड को यहाँ से डिस्प्लेस कर देता है। तो बनता क्या है यहाँ पर, एक्स वाई टाइप का एक नया कंपाउंड यहाँ पर बनता है। वैसे हम दोनों में से किसी को भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, है ना, अगर चाहे तो वाई को भी चेंज कर सकते हैं या फिर जेड को भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो एक्स है वो जेड के स्थान पर आ रहा है, ठीक है, और जेड जो है वो एक्स के स्थान पर यहाँ पर आ जाएगा। नया प्रोडक्ट हमारा कैसा बनेगा, एक्स वाई टाइप का, और जेड यहाँ पर अलग हो जाएगा। तो ये थी यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब ये जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है ये टू टाइप की होती है। कौन कौन से टू टाइप? वन है यहाँ पर metal displacement reaction. Metal displacement reaction means ऐसी रिएक्शन जिसमें वन मेटल सेकेंड मेटल से डिस्प्लेस होती है, मतलब एक मेटल यहाँ पर दूसरी मेटल को डिस्प्लेस कर देती हो, तो इस टाइप के रिएक्शन को हम कहेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए अगर देखें हम तो यहाँ पर ये जो जेड एन है ये जिंक मेटल का सिंबल है, ये जो जिंक है वो यहाँ पर कॉपर के स्थान पर आ जाता है, यानी कि कॉपर को यहाँ से ये डिस्प्लेस कर देता है और जो कॉपर है वो यहाँ से हट जाता है, या यूँ कहे कि यहाँ पर जेड एन के स्थान पे ये आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा नया प्रोडक्ट हमारा, जेड एन यहाँ पर अगर जुड़ गया तो क्या बन जाएगा, Z N S O four, और यहाँ से हटा क्या तो कॉपर, तो कॉपर को हमने प्लस करके यहाँ पर अलग से राइट कर दिया। यानी कि यहाँ पर एक जो मेटल है जिंक, ये कॉपर मेटल यानी कि तांबा जो मेटल है जिसको हम कॉपर बोलते हैं, उसको डिस्प्लेस किया है इसने। ओके, तो यहाँ पर दोनों ही मेटल है, इसलिए इसको क्या कहा है कि ये मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। ठीक है, दूसरी है non metal displacement. Non metal displacement ऐसा डिस्प्लेसमेंट जिसमें कि एक जो एलिमेंट है या मॉलिक्यूल है वो मेटल हो सकता है और दूसरा जो एलिमेंट है या एटम या मॉलिक्यूल है वो क्या रहेगा, नॉन मेटल रहेगा। कैसा रहेगा, नॉन मेटल। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो एच टू ओ का मॉलिक्यूल है इसमें यहाँ पर H plus ion भी प्रेजेंट है और O H minus ion present होते हैं। एच टू ओ जो बना है वो H plus और ओ एच माइनस आयन से मिलकर बना है। ठीक है, तो यहाँ के जो हाइड्रोजन है ना ये सोडियम के थ्रू यहाँ पर डिस्प्लेस हो जाते हैं और बनता क्या है यहाँ पर एन ए और ओ एच। क्या बना यहाँ पर एन ए ओ एच, यानी कि ये जो हाइड्रोजन है जो कि एक नॉन मेटल है वो यहाँ से डिस्प्लेस हो जाती है और उसके स्थान पर सोडियम एक मेटल है ये आके जुड़ जाती है। यानी कि यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो मेटल और नॉन मेटल के बीच में <coughs> हो रहा है। ठीक है, कैसा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है यहाँ पर, non metal and non metal के बीच में। तो इस टाइप का जो डिस्प्लेसमेंट है इसे हम कहेंगे नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट। यहाँ पर बन रहा है एन ए के थ्रू ये जो एच है वो डिस्प्लेस हो रहा है और एन ए ओ एच बन रहा है। यहाँ पर जो H plus ion यहाँ पर रिमूव हो रहे हैं वो दो H plus आपस में जुड़ के यहाँ पर क्या बना लेंगे, एच टू गैस, यानी कि हाइड्रोजन गैस, और हाइड्रोजन गैस यहाँ से इवॉल्व हो जाएगी, निकल जाएगी। तो ये था यहाँ पर टाइप्स ऑफ रिएक्शन। कौन कौन से टाइप की रिएक्शन देखी हमने। फर्स्ट देखी यहाँ पर कॉम्बिनेशन रिएक्शन, जिसमें क्या होता है दो एटम मॉलिक्यूल्स या फिर कंपाउंड आपस में जुड़ते हैं और एक नया कंपाउंड बनाते हैं। डिसोसिएशन में क्या देखा, एक जो बड़ा मॉलिक्यूल है वो दो या दो से अधिक छोटे मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल या फिर एटम्स में टूट जाता है। डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, कोई एक एटम मॉलिक्यूल या आयन जो है वो दूसरे एटम मॉलिक्यूल या फिर आयन को डिस्प्लेस कर देता है। मेटल डिस्प्लेसमेंट में जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है ये मेटल्स के बीच में होती है। नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट में एक मेटल हो सकती है, दूसरी नॉन मेटल हो सकती है, या फिर दोनों ही जो एटम है वो यहाँ पर नॉन मेटल भी हो सकते हैं। तो इस टाइप के डिस्प्लेसमेंट को हम कहते हैं नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट। अब आगे देखते हैं हम ऑक्सीडेंट एंड रिडक्टेंट क्या होते हैं। यहाँ पर दे रखे हैं ऑक्सीडेंट एंड रिडक्टेंट क्या होते हैं, देखिए यहाँ पर ये है सोडियम, ठीक है, ये सोडियम क्या करता है, अपने लास्ट ऑर्बिट से वन इलेक्ट्रॉन को ये यहाँ पर क्लोरीन को डोनेट कर देता है। अब ये वन इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर दे रहा ना, इसलिए इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाता है, और क्लोरीन यहाँ पर वन इलेक्ट्रॉन लेता है, इसलिए इसके ऊपर यहाँ पर माइनस चार्ज आ जाता है। ठीक है, इस टाइप से यहाँ पर आयन बनते हैं और आयन के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसे आयनिक बॉन्ड बोलते हैं और आयनिक बॉन्ड के थ्रू ये एन ए सी एल एक टाइप का कंपाउंड बना लेते हैं। बट हमें क्या देखना है यहाँ पर कि ऑक्सीडेंट और रिडक्टेंट क्या होते हैं। तो ऑक्सीडेंट रिडक्टेंट क्या है, यहाँ पर देखिए जो सोडियम है वो वन इलेक्ट्रॉन का डोनेट कर रहा है, इसलिए उसके ऊपर क्या आ गया, प्लस चार्ज। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है, जो सोडियम है इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन किस में हो रहा है, यहाँ पर सोडियम में हो रहा है। इसलिए ऑक्सीडेशन अगर पूछे कि इस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है तो सोडियम का। अगर यूँ पूछे कि इस रिएक्शन में ऑक्सीडेंट कौन सा है और रिडक्टेंट कौन सा है तो क्या होगा, ये जो सोडियम है इसमें से लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन तो हो रहा है, यानी कि इसका ऑक्सीडेशन तो हो रहा है, बट किसके कारण हो रहा है, लेने वाला कौन है यहाँ पर, क्लोरीन है। ठीक है, लेने वाला कौन है, वन इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर क्लोरीन है, यानी कि जो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस करवा रहा है वो कौन करवा रहा है यहाँ पर, क्लोरीन। इसलिए जो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस करवाता है उसे हम कहते हैं ऑक्सीडेंट। क्या कहते हैं उसे, ऑक्सीडेंट। यानी कि यहाँ पर ये जो क्लोरीन है ये क्या है, ऑक्सीडेंट है। और यहाँ पर अगर रिडक्टेंट हम देखें, यानी कि रिडक्शन देखें, तो रिडक्शन जो है वो किसका हो रहा है, यहाँ पर क्लोरीन का रिडक्शन हो रहा है। किसके कारण हुआ, तो सोडियम के कारण। यानी कि अगर रिडक्टेंट की बात करें तो रिडक्टेंट यहाँ पर कौन है, सोडियम है। ठीक है, और ऑक्सीडेंट कौन है, तो यहाँ पर क्लोरीन जो है वो ऑक्सीडेंट है यहाँ पर, यानी कि क्लोरीन के कारण ही जो है वो Na का यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसलिए क्लोरीन यहाँ पर ऑक्सीडेंट है। और Na के कारण यहाँ पर जो क्लोरीन है उसका रिडक्शन हो रहा है, इसलिए जो क्लोरीन है ये तो ऑक्सीडेंट है, बट जो सोडियम है ये यहाँ पर रिडक्टेंट हो जाएगा, क्योंकि अगर सोडियम ना रहता है यहाँ पर तो ये जो क्लोरीन है इसका रिडक्शन नहीं करवा पाता, यानी कि रिडक्टेंट कौन है यहाँ पर, तो सोडियम है। ठीक है, तो ये होते हैं ऑक्सीडेंट और रिडक्टेंट यहाँ पर। ऑक्सीडेंट यानी जिसके कारण ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही है, रिडक्टेंट यानी कि जिसके कारण रिडक्शन की प्रोसेस हो रही है उसे कहेंगे रिडक्टेंट। तो ये थे यहाँ पर हमारे oxidant and reductant. I hope आपको वीडियो अंडरस्टैंड हुआ होगा and thank you so much for watching this video. Thank you.